Chhattisgarh में शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर जो है भर्ती 2023 में आपका हुआ, जो कि बस्तर और सरगुजा संभाग। और इसका रिज़ल्ट अभी फाइनली जो है जारी हो चुका है। इस वीडियो में आपको सभी जानकारी मैं बताऊंगा कि आपको जो है किस तरह से ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया जो है करना है। ऑनलाइन काउंसलिंग में आपको कोई भी गलती नहीं करना है और आपको जो है अपने एनरोलमेंट नंबर से आपको अपना आधार कार्ड जो है लिंक करना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। यदि आपके एनरोलमेंट नंबर से और जो आपके cg vyapam की वेबसाइट में अगर आपका आधार नंबर प्रोफाइल में अगर लिंक नहीं होगा तो आपका सिलेक्शन फिर नहीं हो पाएगा और आपको जो है अपात्र घोषित कर दिया जाएगा शिक्षक भर्ती परीक्षा में। तो किस तरह से आपको जो है ऑनलाइन काउंसलिंग करना है, क्या शिक्षक सहायक शिक्षक कैटेगरी जो है कितना जाने वाला है और साथ में जो है दस हज़ार जो नए पद जो है वृद्धि हुए हैं दस हज़ार पोस्ट के बारे में, इसके बारे में भी बताऊंगा। साथ में जो है सी जी टेट एग्ज़ाम जो है कब होगा। देखिए, अब काफ़ी स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि सी जी टेट यानी कि छत्तीसगढ़ टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है, छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा, क्योंकि 2022 में भी सी जी टेट एग्ज़ाम्स हुआ था आपके बारह हज़ार चार सौ नवासी शिक्षक भर्ती परीक्षा से पहले। तो क्या ऐसा संभव है कि इस बार फिर से नए भर्ती होगा? तो आपको बताना चाहता हूँ कि क्या नए चौदह हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जो है फिर से प्रारंभ होगा और ये किस संभाग के लिए होगा, किस ज़िले के लिए होगा, सभी जानकारी, विस्तृत जानकारी इस वीडियो में आपको जो है मिलेगा। तो छत्तीसगढ़ में cg vyapam में ये काफ़ी अच्छी अपडेट है। सहायक शिक्षक वर्ग थ्री और शिक्षक वर्ग टू और व्याख्याता भर्ती परीक्षा को लेकर। वहीं कम नंबर वाले जिनका कम मार्क्स आया उनमें से काफ़ी स्टूडेंट सोच रहे हैं कि अब हमारा सिलेक्शन इसमें हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो क्या पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर नंबर वाले स्टूडेंट जो है कितना उम्मीद रख सकते हैं कि उनका सिलेक्शन हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा? क्या शिक्षक भर्ती पोस्ट उन्हें मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा? क्योंकि जिनका नंबर बहुत ज़्यादा है उनका सिलेक्शन जो है हुआ है और जिनका नंबर कम उनका नहीं। तो क्या पैंसठ, साठ, पचपन, सत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का कोई भी चांस दिखता हुआ नज़र आ रहा है या क्या है? सभी जानकारी आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से जो है मिलेगा। आपको मैं सिलेबस के बारे में भी बताऊंगा और कुछ चीज़ों के बारे में, तथ्य के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूं ताकि आपको आगे कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो। ये तो बिल्कुल श्योर है, ये चौदह हज़ार भर्ती के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट होंगे जिनको पता ही नहीं होगा। तो आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है एक बार फिर से जो है पुनः 2023 में जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है आपका होने वाला है। तो अच्छे से जो है स्टडी प्रिपरेशंस करना अभी से शुरुआत कर सकते हैं। अभी से शुरुआत करेंगे तो डेफिनेटली इसमें आपको कामयाबी मिल पाएगा। आपके जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में चौदह हज़ार नए शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है आपके होने वाला है। जी हाँ, चौदह हज़ार नए शिक्षक भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की तैयारी जो है, एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन हम जो है बहुत ही अच्छे से जो है कर सकते हैं। और ये चौदह हज़ार नए शिक्षक भर्ती परीक्षा आपकी पूरी की पूरी ज़िंदगी को बदल देगा। और शिक्षक भर्ती परीक्षा में अगर हम बात करें सैलरी के, तो इसमें काफ़ी अच्छा सैलरी जो है आपको मिलता है, जिससे आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा बेहतर हो सकता है और आप अपने सभी ड्रीम्स को और आप अपने सभी गोल को जो है पूरा कर सकते हैं। आपका स्टार्टिंग सैलरी जो रहेगा वो रहेगा आपका जो है पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर जो है बीस हज़ार रुपये, और धीरे धीरे यही सैलरी आपका बढ़ते बढ़ते, क्योंकि टीचर्स भर्ती परीक्षा में ये चीज़ें होता है कि अगर आप दस साल टेन ईयर्स जो है टेन ईयर्स अगर आप बच्चों को रेगुलर पढ़ाते हैं, उसके बाद आपको फिर सातवां वेतन मिलने लगता है, जो सैलरी आपका जो है बढ़कर सीधा पैंतीस हज़ार रुपये से लेकर जो है पचास हज़ार रुपये तक आपका जो है फिर सैलरी जो है देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और धीरे धीरे ही सैलरी आपके ऐसे ही मिलते जाएंगे। और जिनका कम नंबर है, क्या उन स्टूडेंट का सिलेक्शन हो पाएगा? देखिए, मैं आपको यही बोलना चाहता हूँ, यही सलाह देना चाहता हूँ कि आपको काउंसलिंग के प्रक्रिया में जो है शामिल होना है, काउंसलिंग के फेज़ में जो है शामिल होना है। अगर आप काउंसलिंग अच्छे से करते हैं, काउंसलिंग के प्रक्रिया में शामिल होते हैं, तो डेफिनेटली है कि आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। क्योंकि कामयाबी कब मिल जाए ये किसी को पता नहीं होता। हमारा काम होता है सिर्फ मेहनत करना, हमारा काम होता है सिर्फ स्टडी करना। और कटअप जो है कितना जाएगा, रैंक कितना होगा, क्या बारह हज़ार चार सौ नवासी जो पोस्ट हैं, जी हम जो बारह हज़ार चार सौ नवासी पोस्ट हैं, प्लस उसमें जो है दस हज़ार पोस्ट जो है इंक्लूड कर दिया जाए तो पोस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा आपका जो है सीधा सीधा अगर हम बात करें तो बाईस हज़ार चार सौ, जी हाँ बाईस हज़ार जो है ऐसे में बाईस हज़ार चार सौ नवासी जो है पोस्ट हो रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो धीरे धीरे इसी तरह से हम सभी स्टूडेंट्स के लिए नए नए वैकेंसीज, नए नए अपडेट जो है आते जाएंगे। तो chhattisgarh में जो भी स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशंस कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, अच्छे से जो है स्टडी कीजिए। और कम नंबर वाले स्टूडेंट भी निराश मत होना, काउंसलिंग जो है आप करना, क्योंकि काउंसलिंग की सबसे ज़्यादा मेन इम्पोर्टेंट है। आने वाले समय में शिक्षक भर्ती परीक्षा भी आपके होने वाला है। शिक्षक भर्ती परीक्षा में 150 प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होते हैं, वन बाई फोर इसमें निगेटिव मार्किंग होता है। साथ में आपको मैं बता देना चाहता हूँ सी जी टेट के बारे में भी। सी जी टेट 2023 में आपका होने वाला है, जिसमें कुल टोटल जो है 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें आपको जो है कम से कम अगर हम बात करें S C, S T, O B C, आपको जो है सी जी टेट में जो है सिर्फ पचास प्रतिशत अंक लाना है, यानी कि आपका अब 150 नंबर में सिर्फ पचहत्तर नंबर लाना है। अगर पचहत्तर नंबर आ जाता है मतलब आपका टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो जाएगा और इसकी वैलिडिटी, इसकी जो वैधता रहेगा ये आपका जो है लाइफ टाइम रहेगा, आजीवन रहेगा। वहीं जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट को जो है साठ प्रतिशत अंक लाना है, यानी कि नब्बे नंबर लाने पर ही उनका सिलेक्शन हो पाएगा। न एक नंबर कम, और अगर एक नंबर अगर ज़्यादा हो गया तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर पचहत्तर के जगह अगर आपका चौहत्तर नंबर आ जाता है या तिहत्तर नंबर आ जाता है फिर भी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। वहीं यदि आप जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट और अगर आपका अट्ठासी से नवासी नंबर आता है, एक नंबर भी चूक रहा है नब्बे में, फिर भी आपका टेट एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। तो ये सभी चीज़ें हैं। तो आने वाले समय में जो है सी जी टेट एग्ज़ाम फिर से पुनः 2023 में होगा। साथ में आने वाले समय में चौदह हज़ार नए शिक्षक भर्ती परीक्षा होगा, जो बिलासपुर, रायपुर और दुर्ग वाले स्टूडेंट के लिए होगा। जो पचपन, साठ, पैंसठ और सत्तर नंबर वाले स्टूडेंट हैं वो भी स्टूडेंट बिल्कुल निराश मत होना। आप सभी स्टूडेंट के लिए भी सिलेक्शन होगा, बस काउंसलिंग के ऊपर फोकस करना। और जो दस हज़ार पोस्ट जो है वृद्धि हुए हैं उन पर जो है जल्द ही फैसला लिया जाएगा और फिर प्रक्रिया पुनः फिर से चालू किया जाएगा। सो I hope videos अच्छा लगा हो। अगर वीडियोस अच्छा लगा हो, पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रख लीजिए एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। और नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। तो आने वाले चौदह हज़ार शिक्षक भर्ती और सी जी टेट भर्ती और सी जी टेट एग्ज़ाम दोनों की तैयारी अभी से कीजिए। और छत्तीसगढ़ में सबसे मच अवेटेड जो वैकेंसीज होता है एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराया जाता है cg vyapam के द्वारा, तो प्रिपरेशंस अच्छे से कीजिए, सिलेक्शन जरूर ले पाएंगे।